नमस्कार, Aaj Khabar देख रहे हैं आप और मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ। चलिए जम्मू कश्मीर के मौसम के बारे में बात करते हैं, क्योंकि जिस तरह से कल की अगर बात करें तो Kishtwar में बादल फटने की खबर सामने आई है। तस्वीरें आप साफ तौर पर देख पा रहे हैं कि किस तरह की बाढ़ जैसी सिचुएशन जो है वो देखने को मिल रही है। और Kishtwar की अगर बात करें तो जैसे ही वहां पर बादल फटने की घटना सामने आई, उसके बाद वहां पर प्रशासनिक अधिकारियों की अगर बात करते हैं, पुलिस विभाग की बात करते हैं, तो वहां पर जो है उनकी तरफ से तैनाती भी देखने को मिली है। और इसी के साथ साथ जहां पर मौसम विज्ञान केंद्र श्रीनगर की अगर बात करें तो उनकी तरफ से जो जानकारी दी जा रही है उसमें यह बताया गया है कि 10 जुलाई तक जम्मू कश्मीर में इसी तरह से तेज बारिशें जो है ये होती रहेंगी और बाढ़ जैसी सिचुएशन भी जो भी जल स्रोत है वहां पर बन सकती है। चिनाब दरिया की बात करते हैं, अगर जिला कठुआ के उज दरिया की बात करें, बसंतर नदी की बात करते हैं, तो इन सभी जो भी ये जल स्रोत हैं यहाँ पर इनके आसपास ना जाने की हिदायत जो है वो भी बार बार दी जा रही है। चिनाब दरिया की अगर बात करें तो काफी दिन पहले भी वहां पर अलर्ट जो है जारी किया गया था, क्योंकि इन तमाम जगहों पर जल स्रोत जो है वो इस वक्त कहीं ना कहीं जो अलर्ट जारी किया गया है वो अब जो है पानी उसका जो बहाव है वो कहीं ना कहीं ज्यादा हो चुका है, जिसकी वजह से खतरा जो है ये बन सकता है। तो जितने भी जो लोग हैं उन्हें भी ये समझने की जरूरत है कि जब भी इस तरह का अलर्ट जारी किया जाता है तो आपको भी खासा ध्यान जो है रखना है। जो भी आपके माल मवेशी हैं उन्हें भी इस तरह की जगहों के आसपास जो है वो आप ना जाने दें, ताकि कोई भी ऐसी घटना जो है वो पेश ना आ सके। और जहां Kishtwar की बात हो रही है, तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख पा रहे हैं कि किस तरह की परिस्थितियां जो हैं वो Kishtwar में भी देखने को मिली हैं। और इसी के साथ साथ वहां पर लोगों के साथ संपर्क करने की कोशिशें भी की जा रही हैं और लोगों को भी ये गारंटी दी गई है कि आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी जो है वो नहीं होगी, क्योंकि ये भी लोगों से संपर्क साध के ये जानने की कोशिश हुई है कि क्या किसी के वहां पर फंसने की कोई क्या ऐसी कोई खबर है या फिर क्या कोई ऐसी परिस्थिति वहां पर बनने जैसी कोई भी अगर बात है तो उसके लिए भी वहां पर टोल फ्री नंबर्स जो हैं वो भी जारी किए गए, ताकि उसी वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो भी चलाया जा सके। हालांकि अभी तक किसी भी जो है जानमाल का नुकसान जो है पेश आने की खबर सामने नहीं आई है, कोई भी ऐसी जानकारी जो है वो सामने नहीं आ रही है। लेकिन जिस तरह से जम्मू कश्मीर का मौसम जो है वो भी अब करवट बदलता हुआ नजर आया है, मानसून जो है वो अब शुरू हो चुका है। ना कि सिर्फ जम्मू कश्मीर में, अगर मुंबई की अगर बात करते हैं या फिर जो बाकी के इलाके हैं देश भर में, वहां पर भी इसी तरह की परिस्थितियां जो है देखने को मिल रही हैं। अलर्ट जो है ये जगह जगह जारी किया जा रहा है। तो जो भी लोग हैं, क्योंकि खासतौर पर अगर जम्मू कश्मीर की बात करते हैं तो ये जो उमस लगातार बढ़ रही है उससे राहत जरूर मिली है, लेकिन दूसरी ओर किसान जो है वो भी परेशान हो रहे हैं। धान की फसल जो है वो लगाई गई है और ज्यादा बारिशों की वजह से फसल खराब होने के चांसेस जो है ये भी बने हुए हैं। तो कहीं ना कहीं किसान जो है वो परेशान भी हैं। आम जनता की बात करते हैं तो उमस से जो राहत मिली है उससे कहीं ना कहीं खुशी जो है वो भी व्यक्त की जा रही है। लेकिन आने वाले दिनों में जो दस जो है 10 जुलाई तक जो अब मौसम के सूरत हाल इसी तरह के बने रहने की जो यहाँ पर प्रिडिक्शंस जो है मौसम विज्ञान केंद्र श्रीनगर की तरफ से की गई है, उसके बाद उनकी तरफ से ये कहा गया है कि हो सकता है जम्मू कश्मीर में मौसम जो है वो एक बार फिर साफ हो सकता है और उमस एक बार फिर बढ़ सकती है।